ये मैंने चार कच्चे आलू लिए हैं। इसका छिलका हटा करके इसको पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे। इसमें से एक आलू लेंगे और इसके चारों तरफ के साइड पार्ट को चाकू से कट करके हटा लेंगे। आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का आलू का पीस मिलेगा। आलू को कुछ इस तरह से खड़ा करके रखेंगे और इसको चाकू से कट लगाएंगे। चाकू से काटने पर कुछ इस तरह का हमें रेक्टेंगल शेप का पीस मिला है। अब इसको चौकी पर रखेंगे, चाकू से कट लगाएंगे तो हमें कुछ इस तरह के लंबे लंबे टुकड़े हमें मिलेंगे। इन आलूओं के पीस को देखकर आप ये नहीं सोचिएगा कि मैं फ्रेंच फ्राइज बना रही हूँ। मैं फ्रेंच फ्राइज नहीं बना रही हूँ। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी और चटपटी होने वाली है। सभी आलूओं को हम इस तरह से काट लेंगे। आलू के बचे हुए साइड पार्ट को आप फेंके नहीं, सब्जी बनाते समय इस्तेमाल कर लें। इन आलूओं को पानी से तीन चार बार धो लेंगे। शुरू शुरू में पानी आपको कुछ धुंधला सा मिलेगा, पर तीन चार बार जब आप वॉश कर देंगे तो आप देखेंगे इन आलूओं में पानी बिल्कुल आपको साफ सा मिलेगा। धुलने से इन आलूओं का स्टार्च निकल जाएगा और आलू हमारे काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि इन आलूओं को मैंने पानी में डुबाया है, पानी कितना साफ़ है, आपको बिल्कुल ट्रांसपेरेंट लग रहा होगा। अब इस पानी को भी हम फेंक देंगे। अब इन आलूओं में हम एक चम्मच मैदा मिलाएंगे। मैदा मिलाने के बाद इसमें हम दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो इसकी जगह पे आप अरारोट भी डाल सकते हैं। अब इसमें एक छोटा चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच इसमें नमक डालेंगे। हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर आप पानी नहीं डालेंगे। इन आलूओं में नमक मिलाया है तो आलू पानी छोड़ेगा। आप देखेंगे कि दो तीन मिनट में ही ये सेट हो जाएगा। वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर दें। इन आलू में आपने नमक मिलाया है तो इसे तुरंत इस्तेमाल कर लेंगे, ज़्यादा देर तक नहीं छोड़ेंगे। अगर ज़्यादा देर तक छोड़ दिया तो ये बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देगा। अभी आप देख सकते हैं कि इन आलूओं पर कितनी अच्छी कोटिंग हो गई है। कढ़ाई में तेल को गर्म करेंगे और एक एक करके हम इन आलूओं को तेल में डालेंगे। इन आलूओं को एक एक करके डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालेंगे। एक आलू डालेंगे, कुछ सेकंड रुकेंगे, उसके बाद दूसरा आलू डालेंगे। आलूओं को पास पास नहीं डालना है, दूर दूर डालेंगे, इससे आलू चिपकेंगे नहीं। तेल में डालने के बाद हम छनौटे से तुरंत नहीं छुएंगे, कुछ देर के बाद ही इसको चलाएंगे। थोड़ी देर हम इसको तेल में पकाएंगे। जब ये 80% कुक हो जाएगा तो हम इसको निकाल लेंगे। आप चाहें तो पूरा एक ही बार में पका सकते हैं, लेकिन होटलों में रेस्टोरेंट में डबल फ्राई करते हैं तो मैं भी इसको डबल फ्राई करने वाली हूँ। डबल फ्राई करने से ये आलू काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं। इन आलूओं को निकाल करके ठंडा कर लेंगे। अब इसको हम दोबारा फ्राई करेंगे तेल में डाल करके। जब आप होटल या रेस्टोरेंट से मंगाते हैं तो वो लोग भी ऐसा ही करते हैं कि एक बार फ्राई करके 80% कुक करके रख लेते हैं। जब ऑर्डर आता है तो उसे डबल फ्राई करके देते हैं, जिससे आपको क्रिस्पी और गर्मा गर्म chilli potato मिलते हैं।
इन आलूओं को निकाल करके एक प्लेट में साइड में रख लेते हैं। अब एक कढ़ाई या पैन को गरम कर लें, उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे। एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके डालेंगे। इसको चला लेंगे। प्याज को भी हम ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे, इसको थोड़ा ही भूनेंगे ताकि इसका क्रंच बरकरार रहे। ये मैंने दो हरी मिर्च ली है, इसको बीच से कट करके, लंबा कट करके मैंने डाला है। इसमें एक चम्मच अदरक डालेंगे, अदरक को मैंने ग्रेट करके लिया है। आप कूट करके भी डाल सकते हैं। छः सात लहसुन की कलियों को कूट करके डालेंगे। एक बार इसको हल्का सा चला लेते हैं। ये मैंने लाल रंग की शिमला मिर्च ली है तो इसको लंबा लंबा कट करके डालेंगे, थोड़ा ही लेकर के डाला है मैंने। करीब करीब ये एक चौथाई कप है। अब इसमें थोड़ी सी पीली शिमला मिर्च कट करके डालेंगे और थोड़ी सी इसमें मैंने हरी शिमला मिर्च को कट करके, लंबा कट करके डाला है। अगर आपके पास पीली या लाल शिमला मिर्च नहीं है तो आप केवल हरी शिमला मिर्च को ही डाल लें। मेरे पास पहले से ही ये तीनों कलर की रखी हुई थी, इसलिए इसका मैंने इस्तेमाल किया है। इसमें आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। एक बड़ी चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। एक चम्मच चिली सॉस डालेंगे। चिली सॉस डालने के बाद एक बड़ा चम्मच हम इसके अंदर टमाटो सॉस डालेंगे। टमाटो सॉस डालने के बाद एक बड़ा चम्मच इसमें डार्क सोया सॉस डालेंगे। चलाएँगे, सभी सॉसेस को इसमें मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा हम नहीं भूनेंगे क्योंकि अगर ज़्यादा हम भूनेंगे तो इसका क्रंच कम हो जाएगा, तो इसको हम थोड़ा ही भूनेंगे ताकि इसका क्रंच बरकरार रहे। इसमें मैंने एक छोटा चम्मच नमक मिलाया है। आप नमक को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है और इसमें हम तीन चम्मच पानी ऐड करेंगे। पानी डालने के बाद इसको चम्मच से घोल लें। हम कॉर्नफ्लोर और पानी का एक घोल बनाएँगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, करीब तीन चार चम्मच ये पानी है। अब इसमें हम कॉर्नफ्लोर का घोल डालेंगे। एक ही बार में हम नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। मैंने इसको दो बार में डाला है। घोल को डाल करके चला लेंगे। आप देखेंगे कि थोड़ी ही देर में, बस दो तीन मिनट में ही ग्रेवी की थिकनेस बढ़ जाएगी। आप देख सकते हैं कि ग्रेवी की थिकनेस कितनी बढ़ गई है। इसमें हम डबल फ्राई किए हुए आलू डाल देंगे। आलू को डालने के बाद इसको हल्का सा चला लें ताकि आलू और ग्रेवी आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। इसमें एक मुट्ठी के करीब बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया की जगह पे आप स्प्रिंग अनियन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्के हाथों से चलाते हुए इसको मिक्स कर लेंगे। ये मैंने भुना हुआ सफ़ेद तिल लिया हुआ है, इसको ऊपर से डालेंगे। इसको डालना ऑप्शनल है, आपको मन करे तो आप डालें, ना मन करे तो आप इसे स्किप कर दें। लुक आप इसका देख ही सकते हैं कि कितना सुंदर आया है। इसको मैं प्लेट में सर्व कर देती हूँ। Crispy crispy super tasty chilli potato हमारा तैयार है। एक बार आप अपने किचन में मेरे तरीके से chilli potato बनाएं, हंड्रेड परसेंट की मैं गारंटी देती हूँ कि ये बहुत ही टेस्टी बनेंगे। मैं आपको इसे पास से दिखा देती हूँ। वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। आप चाहें तो इसके ऊपर से हनी डाल करके इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं।